Top four gaming smartphones under fifteen thousand. So ही नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Gadgets Duniya में। तो दोस्तों जो पंद्रह हज़ार का बजट है ना, वो एक बढ़िया स्मार्टफोन खरीदने के लिए एक परफेक्ट बजट है और इस बजट में आपको एक बढ़िया गेमिंग स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा, एक बढ़िया कैमरा स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा। बट एक बात आप याद रखिएगा कि इस बजट में जो स्मार्टफोन्स आते हैं वो सभी चीज़ें परफेक्ट नहीं हो सकते। सो ये आपको डिसाइड करना होगा कि आपको कैमरा को ज़्यादा महत्व देना है या फिर परफॉर्मेंस के लिए प्रोसेसर को ज़्यादा महत्व देना है या फिर किसी अदर स्पेसिफिकेशंस को ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करनी है। और अगर सब कुछ सोचने के बाद आपने ये डिसाइड किया है कि आपको एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्मार्टफोन लेना है पंद्रह हज़ार रुपीज़ के बजट में, जिसमें आप अच्छी खासी गेमिंग कर पाओ, तो ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए है, because आप ही लोगों के लिए हमने सेलेक्ट करे हैं टॉप फोर स्मार्टफोन्स को जो आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के बजट में एक बेस्ट गेमिंग स्पेसिफिकेशंस के साथ आते हैं। सो प्रॉपर पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर लीजिए, ताकि आपको फ्यूचर की भी अपडेट्स मिलती रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के फर्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, तो वो आता है इन्फिनिक्स की तरफ से जीरो फाइव जी स्मार्टफोन। और अगर बात करें इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग की, तो थोड़ा आपको बजट बढ़ाना पड़ेगा फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ से, because आपको ये वाला स्मार्टफोन लगभग सोलह हज़ार रुपीज़ का देखने को मिलेगा। अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी नाइन हंड्रेड का चिपसेट, जो कि टू गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। इसके अलावा आपको एट जी बी की RAM support and plus five G B का वर्चुअल रैम सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और ये इस बजट में आने वाला एक बहुत ही अच्छा प्रोसेसर माना जाता है। इसके अलावा अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पेसिफिकेशंस की, तो वो भी काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाते हैं, because आपको यहाँ forty five hundred M H की काफ़ी बढ़िया बैटरी तो मिलती ही है, उसके साथ साथ आपको यहाँ थर्टी थ्री वाट का अच्छा खासा फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको six point seven eight inches की एक L T P S one cell display panel देखने को मिल जाता है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred pixels का है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety five pixel density पर वर्क करता है। इसके अलावा आपको स्मूथ एक्सपीरियंस फील कराने के लिए वन ट्वेंटी हर्ट्ज का refresh rate support and two hundred forty hertz का टच सैम्पलिंग रेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। वहीं पे अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स की, तो वो काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाते हैं इस बजट प्राइस रेंज में, because आपको यहाँ पे 48 मेगापिक्सल का एक प्राइमरी सेंसर देखने को मिल जाता है और प्लस 13 मेगापिक्सल का एक सेकेंडरी कैमरा और प्लस टू मेगापिक्सल का एक थर्ड आपको कैमरा देखने को मिल जाता है। एंड जब भी आप इस कैमरे के साथ वीडियोस को रिकॉर्ड करने जाएंगे तो आप यहाँ से मैक्सिमम फोर के क्वालिटी में अल्ट्रा एच डी क्वालिटी में अपनी वीडियोस को ईजिली रिकॉर्ड कर सकते हैं। सामने वाले सेंसर की बात करी जाए तो 16 मेगापिक्सल का आपको एक सामने भी सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ये कुछ स्पेसिफिकेशंस आपको इन्फिनिक्स के जीरो फाइव जी स्मार्टफोन में देखने को मिलते हैं। तो ये रहे हमारी लिस्ट के फर्स्ट स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन की तरफ। तो दोस्तों सेकंड नंबर वाला जो स्मार्टफोन है वो अगेन आता है इन्फिनिक्स की तरफ से इन्फिनिक्स नोट 30 स्मार्टफोन और ये भी एक 5G smartphone है। अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग की तो तकरीबन आपको ये स्मार्टफोन फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के बजट में आराम से देखने को मिल जाएगा। और अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन में क्या स्पेसिफिकेशंस आपको देखने को मिलते हैं तो ये जो स्मार्टफोन है सबसे पहले एंड्रॉइड 13 पर वर्क करता है, because ये जो स्मार्टफोन है रिसेंटली ही लॉन्च हुआ है। सो अगर आपको एक न्यूली लॉन्च स्मार्टफोन चाहिए तो आप इस स्मार्टफोन के साथ जा सकते हैं। अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन के टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की, मतलब इसके performance specifications की, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 6080 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। इसके अलावा आपको फोर जीबी की RAM support and plus four GB का वर्चुअल रैम सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बात करें अगर बैटरी स्पेसिफिकेशंस की, तो वो भी काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाते हैं, because आपको यहाँ पे फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि सपोर्ट करती है 45 वाट की हाइपर फास्ट चार्जिंग को। सो यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाता है अदर स्मार्टफोन्स के कंपैरिजन में। बात करें अगर इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स की, तो वो भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं, because आपको यहाँ पे 108 मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ 2 मेगापिक्सल का एक सेकेंडरी कैमरा आपको देखने को मिल जाता है। एंड जब भी आप इस कैमरे के साथ वीडियोस को रिकॉर्ड करने जाएंगे तो आप यहाँ से मैक्सिमम 1440 पिक्सल पर अल्ट्रा एचडी क्वालिटी में अपनी वीडियोस को ईजिली रिकॉर्ड कर सकते हैं। सामने वाले सेंसर की बात की जाए तो 16 मेगापिक्सल का आपको एक सामने भी सेंसर देखने को मिल जाता है और आप सामने की तरफ से भी काफ़ी अच्छी क्वालिटीज़ में अपनी वीडियोज़ को रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं पे अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको 6.78 इंचेस की एक I P S L C D panel देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred sixty pixels की है। सो आपको यहाँ पे कंटेंट कंजम्पशन का जो एक्सपीरियंस रहेगा वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा, because इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा पिक्सल्स देखने को मिल जाते हैं। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 396 पिक्सल डेंसिटी को सपोर्ट करता है। एंड यहाँ पे भी आपको स्मूथ एक्सपीरियंस फील कराने के लिए 120 एच का रिफ्रेश सपोर्ट एंड 240 एच का टच सैम्पलिंग रेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सो ये कुछ स्पेसिफिकेशन आपको देखने को मिलते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन में। अगर बात करिए हमारी लिस्ट के थर्ड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो आता है पोको की तरफ से एक्स फाइव फाइव जी स्मार्टफोन। और ये जो स्मार्टफोन है ये भी आपको fifteen to sixteen thousand rupees के बजट में ईजिली देखने को मिल जाएगा। कभी-कभी आपको ये अंडर 15,000 भी देखने को मिलेगा। तो अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस की, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। और यहाँ पे भी आपको सेम सिक्स जी बी का RAM support and six G B का वर्चुअल रैम सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। और ये इस बजट पे आने वाला एक बढ़िया प्रोसेसर माना जाता है। सो ये स्मार्टफोन भी काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस स्पेसिफिकेशन आपको निकाल के देगा। जब भी आप गेम खेलोगे तब आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस फील होगा। इसके अलावा अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बढ़िया बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि 33 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। सो बैटरी भी आपको यहाँ पे काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाती है और लगभग आपका एक घंटे में स्मार्टफोन जो है zero to hundred percent charge हो जाएगा। बात करी जाए अगर इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो 6.67 इंचेस की एक एमोलेड पैनल देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred pixels की है। एंड ये जो डिस्प्ले पैनल है वो भी three hundred ninety five P P I pixel density को सपोर्ट करता है। एंड यहाँ पे भी आपको वन ट्वेंटी एच का refresh rate support and two hundred forty H का टच सैम्पलिंग रेट आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर बात करिए इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स की तो यहाँ पे आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है ओ I S support के साथ। सो यहाँ पे आपको एक एडवांटेज मिल जाता है कैमरे में, because आपको यहाँ पे ओ I S का सपोर्ट देखने को मिलता है। अगर बात करी जाए कैमरा सेंसर्स की तो 48 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पे प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है और प्लस 8 मेगापिक्सल का एक सेकेंडरी कैमरा और प्लस 2 मेगापिक्सल का एक थर्ड आपको कैमरा देखने को मिल जाता है। और जब भी आप इस कैमरे के साथ वीडियोज़ को रिकॉर्ड करने जाएंगे तो आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एट्टी पी में थर्टी एफ पी एस पर अपनी वीडियोज़ को अल्ट्रा एच डी क्वालिटी में ईजिली रिकॉर्ड कर सकते हैं। सामने वाले सेंसर की बात करी जाए तो 13 मेगापिक्सल का आपको एक सामने भी सेंसर देखने को मिल जाता है और आप अच्छी खासी क्वालिटी में सामने की तरफ से भी वीडियोज़ को रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो ये तो हमारी लिस्ट के थर्ड नंबर वाले स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के फोर्थ एंड लास्ट स्मार्टफोन की तरफ। तो दोस्तों फोर्थ नंबर वाला जो स्मार्टफोन है वो आता है मोटोरोला की तरफ से Moto G sixty two five G smartphone. और अगर बात करिए इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग की तो यह स्मार्टफोन आपको पंद्रह साढ़े पंद्रह के बीच में देखने को मिल जाएगा। और अगर आप ऑफर लगा के इस स्मार्टफोन को परचेज करते हैं तब आपको ये अंडर 15,000 भी देखने को मिलेगा। अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो यहाँ पे भी आपको सेम क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 695 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। एंड यहाँ पे आपको सिक्स जी बी की रैम सपोर्ट देखने को मिल जाती है and one twenty eight G B का इनबिल्ट मेमोरी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पेसिफिकेशन की तो यहाँ पर आपको फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बढ़िया बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इसके साथ साथ अगर बात करी जाए इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशन के बारे में तो यहाँ पे आपको six point five five inches का एक I P S L C D panel देखने को मिल जाता है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred pixels का है। और यहाँ पे भी आपको पिक्सल्स काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। सो जब भी आप कंटेंट कंज्यूम करोगे तब आपका एक्सपीरियंस जो है काफ़ी बढ़िया रहेगा, काफ़ी अच्छे कलर्स आपको देखने को मिलेंगे। एंड जब भी आप अपने स्मार्टफोन को यूज़ करोगे तो आपको यहाँ पे वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट मिलता है। सो काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस आपको फील होगा इस स्मार्टफोन को यूज़ करने में। इसके अलावा आपको एच डी आर टेन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है और एंटी फिंगरप्रिंट कोटिंग देखने को मिल जाती है। सो ये काफ़ी बढ़िया स्पेसिफिकेशन आपको डिस्प्ले के तौर पर देखने को मिल जाते हैं। वहीं पर अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स की तो वो भी काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाते हैं, because इसमें आपको फिफ्टी मेगापिक्सल के साथ ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसमें एट मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा और प्लस टू मेगापिक्सल का एक थर्ड कैमरा आपको देखने को मिल जाता है। और जब भी आप इस कैमरे के साथ वीडियोस को रिकॉर्ड करने जाएंगे तो आप मैक्सिमम टेन एटी पी में 30 fps पर अपनी वीडियोस को ईजिली रिकॉर्ड कर सकते हैं। सामने वाले सेंसर की बात करी जाए तो 16 मेगापिक्सल का आपको एक सामने भी सेंसर देखने को मिल जाता है और आप सेम क्वालिटी में अपनी वीडियोस को सामने की तरफ से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो ये कुछ स्पेसिफिकेशन आपको मोटोरोला के स्मार्टफोन में देखने को मिलते हैं और ये रहे टॉप 4 स्मार्टफोन जिन्हें आप 15,000 के बजट में एक गेमिंग एक्सपीरियंस के लिए खरीद सकते हैं। और इन चारों ही स्मार्टफोन में आप अपने बजट के अनुसार किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। ये चारों स्मार्टफोन बेस्ट हैं अपनी जगह पर। सो अगर आपको गेमिंग के लिए कोई भी स्मार्टफोन चाहिए तो आप इन्हीं चारों में से कोई स्मार्टफोन देख लीजिएगा। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिली होगी और काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिली होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।